संसार में सुखों का भंडार है। आप कैसा सुख चाहते हैं, ये आपके विवेक के ऊपर निर्भर है। अगर आपका विवेक शुद्ध है, पवित्र है तो आपको अच्छी चीज़ों से सुख मिलेगा। लेकिन आपका विवेक अपवित्र है, कुंठावान है, गलत है तो आपको गलत चीज़ों में, बुराइयों में सुख मिलेगा। सुख का कोई निश्चित आकार, निश्चित सीमा और निश्चित स्वरूप नहीं होता है। जो चीज़ आपको सुख दे रही है, वही चीज़ किसी के लिए प्राणघातक होती है। इसलिए आप संसार का सही सुख लेने के लिए पहले आप अपने विवेक को शुद्ध करें। और विवेक का शुद्धिकरण तभी होगा जब इस विवेक को आस्था रूपी गंगा में निरंतर नहलाते रहोगे। जब आप आस्था रूपी गंगा में डुबकी लगाएँगे तो आपकी आसक्ति ईश्वर के प्रति निश्चित ही बन जाती है। जब ईश्वर के प्रति आपकी आसक्ति बनती है तो आप जाने अनजाने उन ईश्वरीय गुणों को अपने में ग्रहण कर लेते हो और ग्रहण की हुई चीज़ व्यक्ति रखता नहीं, खर्च करता है। जब आप उसको खर्च करोगे तो उसका परिणाम मिलेगा। तो निश्चित ही जब आपने जैसा खर्च किया है, जैसा उपयोग किया है, वैसा परिणाम मिलना है तो आपको अच्छा ही परिणाम मिलेगा। क्योंकि ईश्वर का कोई भी कार्य, ईश्वर का कोई भी गुण, ईश्वर के द्वारा निर्धारित की गई कोई भी चीज़ किसी के लिए गलत नहीं होती है। इसलिए आपके सुख का कारण अच्छी चीज़ें बने, अच्छा मार्ग बने, आपको ईश्वर के प्रति आस्थावान होना ही पड़ेगा। आस्थावान होने से आपका विवेक पवित्र होगा। विवेक पवित्र होगा तो आप अच्छे कार्य करोगे, अच्छी चीज़ों में सुख तलाशोगे और अच्छा लक्ष्य निर्धारित कर लोगे। क्योंकि लक्ष्य की प्राप्ति ही सुख का कारण होती है। आपका लक्ष्य अच्छा हो, जो आप के उद्धार का कारक बने, आपका नाम यश वैभव बढ़ाए, वही लक्ष्य अच्छा अच्छा है। और जो लक्ष्य आपको पतन की ओर ले जाए, अगर क्षणिक सुख भी दे रहा है तो सुख किसी काम का नहीं है। जो चीज़ आपका विनाश करे उसे अच्छा नहीं कहा जाता, भले ही वह क्षणिक सुख कारक हो, लेकिन जो चीज़ आपका उत्थान करे, आपके पीढ़ियों का उत्थान करे, वही चीज़ अच्छी होती है, भले ही उसमें थोड़ा कष्ट मिले।
इसलिए आपको ईश्वर के प्रति अपना अनुराग पैदा करना पड़ेगा, उसके प्रति आस्था पैदा करनी पड़ेगी और जब आस्था होगी तो आप अपना मार्ग स्वयं चुन लोगे।